श्री राधे, har har Mahadev, बम बम बोले। भगवान शिव को बेलपत्र अत्यंत प्रिय है और इसके विषय में अत्यंत सुंदर एक पौराणिक कथा है, जिसके अनुसार पार्वती जी के माथे पर पसीने की कुछ बूंदें मदार पर्वत पर जा गिरी। पार्वती जी के उस पसीने की बूंद से ही बेल का जन्म हुआ, अर्थात बेल वृक्ष का उत्पत्ति हुआ। ऐसा माना जाता है कि बेल के पेड़ में गिरिजा, तने में माहेश्वरी, शाखा में दक्षायनी, पत्ती में maaParvati तथा पुष्प में गौरी जी का वास होता है। यही कारण है कि शिव शंकर भोलेनाथ को बेलपत्र अत्यंत प्रिय है। इसके अतिरिक्त मान्यता यह है कि बेलपत्र के मूल भाग में सभी तीर्थ स्थित होते हैं। भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने से सभी तीर्थों की यात्रा का पुण्य मिल जाता है। याद रहे, यदि आप बेलपत्र चढ़ाएं तो पत्तियां तीन या पांच पत्तियों वाला ही बेलपत्र चढ़ाएं। कोशिश करें खंडित ना हो और भगवान शिव पर अक्षत अर्थात चावल भी खंडित ना हो, साबुत हो। भांग और datura चढ़ाने के पीछे सृष्टि को बचाने के लिए भगवान शिव ने हलाहल का विषपान किया था, लेकिन उस विष को प्रभु ने अपने गले से नीचे नहीं उतरने दिया। भगवान शिव को इस स्थिति से निकालना देवी देवताओं के लिए अत्यंत बड़ी चुनौती बन गया था। इसी के कारण शक्ति के कहने पर भगवान शिव के सिर पर भांग, धतूरा, बेलपत्र और निरंतर जलाभिषेक किया गया, जिसकी वजह से उनके मस्तिष्क का ताप कम हुआ। उसी समय से भगवान शिव को भांग और धतूरा चढ़ाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार शमी के पत्ते को अत्यंत शुभ माना जाता है और बताया जाता है कि शमी के पत्ते भगवान शिव जी को अत्यंत प्रिय हैं। भगवान शिव को शमी के पत्ते चढ़ाने से जीवन में आने वाली सभी समस्याओं का अंत होता है। साथ ही यह भी बताया जाता है कि शमी का वृक्ष उमा महेश्वर का एक अद्भुत स्वरूप है। अपामार्ग के पत्ते घर में सुख, शांति, वृद्धि और संतान प्राप्ति के लिए शिवजी पर अपामार्ग के पत्ते भी चढ़ाए जाते हैं। अपामार्ग के पत्ते से शिव जी की पूजा करने पर जीव को मोक्ष प्राप्त होता है और मोक्ष तो सब बंधनों से ऊपर है। एक बार प्रेम से बोलिए har har Mahadev, श्री राधे।